हेलो दोस्तों, जय हिंद, नमस्कार। इस वीडियो में आपको एक फ़ोटो नज़र आ रही होगी, क्या आप इनके बारे में जानते हो? नहीं। यदि आप इनके बारे में जान जाओगे तो आपको भारतीय होने पर गर्व होगा। आइए जानते हैं इनके बारे में। इनके बारे में जानने से पहले कोप 26 के बारे में जान लेते हैं, क्योंकि कोप 26 के बारे में जानने के बाद इनकी इंपॉर्टेंस समझ में आएगी कि ये कितनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी हम जानते हैं कि हमारे देश के प्रधानमंत्री Narendra Modi जी इंडिया में नहीं हैं, लेकिन कहाँ हैं और कर क्या रहे हैं, वो भी कोप 26 का पार्ट है। लेकिन कोप 26 क्या है? COP, conference of the parties. United nation conference conduct करता है Climate change को लेकर के और ऐसी ही बहुत सारी चीज़ों को लेकर के। तो ऐसी ही उनकी 26 कॉन्फ्रेंस है जो कि Climate change को लेकर के है और ये Scotland के बड़े शहर Glasgow में आयोजित की जा रही है और जिसको Scotland के साथ Italy भी होस्ट कर रहा है। हम सभी ये भी जानते होंगे जब भी कोई सेमिनार या कॉन्फ्रेंस होती है तो उसका एक हेड, it means president बनाया जाता है और ये प्रेसिडेंट हाउस ऑफ कॉमन्स जो कि ब्रिटेन की पार्लियामेंट है उसके एक एमपी मिनिस्टर ऑफ पार्लियामेंट हैं और ये कोई और व्यक्ति नहीं, भारतीय मूल के Alok Sharma जी हैं, जिनका जन्म भारत में ही Agra शहर में हुआ। मुझे भी काफ़ी अच्छा लग रहा है ये बताते हुए, क्योंकि मैं भी Agra का ही रहने वाला हूँ। आलोक जी को बहुत बहुत धन्यवाद जिन्होंने एक और पहचान भारतीयों को विश्व स्तर पर दिलाई। Alok Sharma जी, जिनका जुड़ाव बचपन से ही राजनीति से रहा, क्योंकि जब ये 5 वर्ष के थे उस समय ये अपने पिताजी के साथ ब्रिटेन चले गए और वहीं पर इन्होंने अपनी एजुकेशन पूरी की। क्योंकि इनके पिताजी राजनीति से संबंधित थे तो इनका भी लगाव और जुड़ाव दोनों ही राजनीति से बना रहा। और 2010 में इन्होंने एमपी का चुनाव लड़ा, मेंबर ऑफ पार्लियामेंट का, और जीते और हाउस ऑफ कॉमन्स ब्रिटेन की पार्लियामेंट में जगह बनाई। एक और बात इनसे जुड़ी हुई हम सब भारतीयों के ध्यान में आनी चाहिए। सांसद बनने के बाद ब्रिटेन की हाउस ऑफ कॉमन्स पार्लियामेंट में ओथ सेरेमनी में गीता, जो कि भारतीय और हिंदू धर्म की पवित्र पुस्तक है, उस पर इन्होंने हाथ रख करके ओथ सेरेमनी, it mean शपथ ग्रहण की प्रक्रिया को पूरा किया, जो कि इस बात का बोध कराता है कि ये सच्चे भारतीय हैं और भारतीय संस्कृति को बहुत ज़्यादा महत्व देते हैं। दोस्तों, इनके बारे में मैं बताना चाहता हूँ कि 2010 से और अभी तक ये हाउस ऑफ कॉमन्स में हैं as a member of parliament. अभी वर्तमान में minister of state at the cabinet office में हैं और इससे पहले भी कई सारे पदों पर रह चुके हैं। Secretary of state for business, energy and industrial strategy, secretary of state and international development, minister of state for housing, minister of state for employment.
जैसी महत्वपूर्ण जिम्मेदारियों का निर्वहन हाउस ऑफ कॉमन्स ब्रिटेन की पार्लियामेंट में कर रहे हैं और ये दिखा रहे हैं कि हम भारतीय कहीं भी किसी से भी पीछे नहीं, बल्कि विश्व स्तर पर अपनी पहचान बना रहे हैं। अगली वीडियो आपको भारत के प्रधानमंत्री Narendra Modi ji कोप26 में किस तरीके से कुशलतापूर्वक अपनी बात को मनवा रहे हैं दुनिया के शीर्ष नेताओं के बीच आपको देखने को मिलेगी। आप कुछ फोटो से भी देख सकते हो कि किस तरीके से हमारा देश का ये शेर भारत का झंडा विश्व में बुलंद कर रहा है। दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको ज़रूर पसंद आ रही होगी। अपने दोस्तों को शेयर कर दीजिएगा और स्वयं भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक भी कर दीजिएगा, कमेंट जो बेहतरीन से बेहतरीन आपको लगे इस वीडियो के लिए पोस्ट कर दीजिएगा। जय हिंद दोस्तों।